भारत में पिछले कई हफ्तों से लगातार कोरोना के मामले बढ़ते ही जा रहे हैं। सोमवार को पिछले चौबीस घंटों की बात की जाए तो कोरोना के सोलह हजार एक सौ पैंतीस नए मामले सामने आने के बाद देश में संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर चार करोड़ पैंतीस लाख अठारह हजार पाँच सौ चौसठ हो गई है। तो वहीं बीते चौबीस घंटों में चौबीस मरीजों की कोरोना के चलते मौत भी हो गई है। ऐसे में मृतकों की संख्या बढ़कर पांच लाख पच्चीस हजार दो सौ तेईस तक पहुंच चुकी है।
देश में कोरोना महामारी का प्रकोप जहां एक बार फिर से देखने को मिल रहा है, तो वहीं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक देश में कोरोना का इलाज करा रहे मरीजों की संख्या एक लाख ग्यारह हजार सात सौ ग्यारह से बढ़कर एक लाख तेरह हजार आठ सौ चौंसठ तक पहुंच गई है। देश में बीते चौबीस घंटों में कुल तेरह हजार नौ सौ अट्ठावन मरीज डिस्चार्ज हुए, जिससे कुल रिकवरी दर लगभग अट्ठानवे दशमलव पाँच चार प्रतिशत हो गई है और कुल रिकवरी डेटा करीब चार करोड़ अट्ठाईस लाख नवासी लाख चार सौ सत्तर तक पहुंच गया है। पिछले चौबीस घंटों की अवधि में कोरोना के एक्टिव मामलों की संख्या में दो हजार एक सौ तिरपन मामलों की वृद्धि जो है वो दर्ज की गई है। मंत्रालय ने कहा कि सक्रिय मामलों में कुल संक्रमण का जीरो दशमलव दो छह प्रतिशत शामिल है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद के अनुसार कोविड उन्नीस के लिए तीन जुलाई तक छियासी करोड़ उनतालीस लाख निन्यानवे हजार नौ सौ सात नमूनों का परीक्षण किया गया। इनमें से तीन लाख बत्तीस हजार नौ सौ अठहत्तर नमूनों की रविवार को जांच भी की गई। पश्चिम बंगाल, ओडिशा और असम में कोविड उन्नीस मामलों में कई गुना वृद्धि दर्ज की गई है। वहीं महाराष्ट्र और दिल्ली में कोरोना के मामलों में कमी आई है।